हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब लोग। मेरी पूरी वाईटी को जो है Himachali mountain blogger Vinita Sharma की तरफ से सुप्रभात, गुड मॉर्निंग और शास्त्रीय काल, आदाब and welcome back to my another blog and welcome back to my channel friends. और आज जो हूँ मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो लेके आ चुकी हूँ, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिए। आज जो हूँ मैं ropeway का वीडियो और पैराग्लाइडर वगैरह इस ब्लॉग में दिखाने वाली हूँ आप सब लोगों को। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आएगा ये वीडियो। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिए, बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए क्योंकि वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड है। और अगर आप लोग जो है मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स रिक्वेस्ट है मेरी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और सब्सक्राइब करने के साथ ही जो बेल का आइकन रहता है साइड में उसको प्रेस करना ना भूलिए, ताकि उसको प्रेस करने से ये होता है कि जो मेरी नेक्स्ट आने वाली वीडियोस की जो नोटिफिकेशन रहेगी वो आप लोगों के पास समय पे पहुंच जाएगी और आप लोग जो है मेरी वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। तो इसका ये बेनिफिट रहता है। सो चलिए फिर फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं देर ना करते हुए। तो ये है यहाँ में मनाली में सोलंग का जो ropeway है वो है। और ये देखिए पैराग्लाइडिंग कर रहे हैं लोग, कितनी हाइट पे हैं। मुझे तो लगता है डर बहुत ज़्यादा पैराग्लाइडिंग से। और किस किस को अच्छी लगती है मुझे इस कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और किस किस ने पैराग्लाइडिंग की हुई है वो भी मुझे बताना आप लोग। और जो ropeway का क्लिप है वो थोड़ा सा मैं लास्ट में डाल रही हूँ, वीडियो के लास्ट में, एंड में। तो और जो यहाँ के ropeway की जो टिकट है वो रहती है सेवन हंड्रेड एट हंड्रेड के बीच में समथिंग रहती है, कंफर्म नहीं है मुझे क्योंकि हमने तो इकट्ठा हम इकट्ठे गए थे चार पांच लोग, तो इकट्ठे की टिकट हुई थी हमारी। और ये है क्लिप मेरे पास पहले की पड़ी हुई है बरसात के टाइम की, तब जो है ना चारों तरफ हरियाली रहती है, हरा भरा सा रहता है। तो इस वीडियो को देख के जो है ना वही वाली फीलिंग आ जाएगी आप लोगों में भी कि बरसात का ही समय है। और आजकल तो सर्दी का टाइम है फ्रेंड्स, आजकल तो हरियाली ज़रा भी देखने को नहीं मिलती है क्योंकि सब सूख जाता है कोहरे की वजह से।
और यहाँ का ये व्यू देखिए कितना अवेसम जैसा व्यू है ना। और काफ़ी ज़्यादा भीड़ रहती है यहाँ पे, काफ़ी ज़्यादा जो लोग हैं वो यहाँ पे आते हैं। ये जो है मनाली का एक टूरिस्ट पॉइंट है ये भी, sloang valley. जो लोग मनाली में आए होंगे वो ज़रूर यहाँ पे भी आए होंगे, क्योंकि अगर मनाली में जाओ और फिर sloang valley नहीं गए तो कहीं नहीं गए, मतलब कुछ नहीं घूमा फिर आप लोगों ने। तो ये इस टाइप का ब्लॉग है आज का, और मुझे उम्मीद है कि हमेशा की तरह आप, आपको आज का ये व्लॉग भी अच्छा लगा होगा, और ज़रा सा भी अच्छा लगा होगा फ्रेंड्स तो बिना सोचे समझे कर दीजिएगा लाइक, क्योंकि एक लाइक तो बनता है ना फ्रेंड्स। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और एडिटिंग, इसकी जो एडिटिंग होती है उसको करने में, सो एक लाइक तो बनता ही है। और मुझे ज़रूर बताइएगा कि नेक्स्ट जो आने वाली वीडियो है आप लोगों को कौन सी चाहिए, किस टाइप की चाहिए। यहाँ पे मैक्सिमम लोग जो हैं देखो किस टाइप से मतलब पिकनिक मनाते हैं और इन्जॉय करते हैं खूब सारा। ये देखिए छोटा जैसा लैम्प लिया हुआ लड़की ने, काफ़ी प्यारा सा लग रहा था। इसकी जो है गोद में लेके फ़ोटो खिंचवाते हैं ना जब टूरिस्ट आते हैं, तब लिया हुआ है इन्होंने। और पूछ रही थी यहाँ पे कि आप भी ले लो एक स्नैप इसके साथ, तो हमने भी ली थी। और ये गाड़ियाँ देख सकते हो बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। और ये देख लीजिए ropeway कुछ इस टाइप का दिखता है, ये सोलंग का व्यू। और ये ropeway है, बहुत दूर तक है, ऊपर तक। ये इस टाइप से चलता है ये रस्सी पे। तो आप लोगों में से भी कौन कौन बैठा है ropeway में मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। तो आज के लिए बस इतना ही वीडियो था। आई होप कि आप लोगों को हमेशा की तरह अच्छा लगा होगा। और thanks for watching my video friends. तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए okay bye bye, take care of yourself. और अभी जो थे हम लोग जा रहे थे घर वापस।